नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अमित यादव आपके अपने चैनल Ghar Per Hi Pathsala में दोस्तों स्वागत करता हूं। दोस्तों ITBP TRADEMAN भर्ती 2017 की जो चार सालों से लटकी हुई है, जिसका आप रिजल्ट का वेट कर रहे थे, वो रिज़ल्ट 25-26 के आसपास आना था, लेकिन बाद में फिर लेट हो गया है रिज़ल्ट। उसके बाद में आपने कॉलिंग वगैरह की है उनके हेल्पलाइन नंबर पर या उनके कंट्रोल नंबर के ऊपर, काफ़ी कॉल वगैरह जा भी रहे हैं और अब शायद वो उठा भी नहीं रहे हैं। तो ये जब भी आप कॉल करते हैं वो आपको ये बोलते हैं कि 10 से 15 दिन में आपका रिज़ल्ट आ जाएगा। लेकिन जब आपने वन वीक पहले या चार से पाँच दिन पहले कॉलिंग किया कंट्रोल रूम के ऊपर, जहाँ पे एक रिकॉर्डिंग वायरल भी हुआ है और चैनल वाले ने, किसी चैनल वाले ने उसके ऊपर वीडियो भी बनाया है कि आपका पंद्रह तारीख से पहले पहले रिज़ल्ट आ जाएगा। तो सबके मन में ये था कि पंद्रह तारीख से पहले रिज़ल्ट कब तक आ जाएगा। फिर उसके बाद में ये हुआ कि दस तारीख से पहले रिज़ल्ट आ जाएगा। और अब कैसे चला था कि छः के आसपास रिज़ल्ट आ सकता है छः जून को। तो छः जून को तो वैसे भी संडे है और सैटरडे संडे हेडक्वार्टर बंद रहता है, तो आज आज थी कि आपके चार जून को रिज़ल्ट आ जाए, लेकिन शाम हो चुकी है और अभी तक रिज़ल्ट अखबार जारी नहीं किया गया। बात अगर वैकेंसी की करें तो खबरें तो यही निकल के आ रही हैं कि ग्यारह सौ के प्लस समथिंग आपकी वैकेंसी है और वैकेंसी आपकी बढ़ाई गई है। क्यों बढ़ाई गई वैकेंसी? चार सालों से तो वैसे ही भर्ती अटकी हुई है, उसके बाद में आईटीबीपी के अंदर नई बटालियनें बनी हैं, एसएससी जीडी के नए कैंडिडेट गए हैं जो रिक्रूटमेंट आपके ट्रेनिंग में हो रहा है, और बाकी कोरोना को देखते हुए साल दो साल के अंदर नई भर्ती जो है आईटीबीपी नहीं कर रहा है। तो इसी के कारण वैसे हर नॉर्मल भर्ती के अंदर आईटीबीपी जब भी ट्रेडमैन की करता है सात सौ के आसपास वो ज़रूर सात सौ आठ सौ कैंडिडेट को ज़रूर भर्ती करता है, चाहे वो पाँच सौ से भर्ती निकाले, जब फॉर्म भरने से वो पाँच सौ से भरवाए या तीन सौ से भरवाए या चार सौ से भरवाए, तो तीन सौ चार सौ उन्होंने जो है पदों को और बढ़ाया है ताकि नई भर्ती ना निकालनी पड़े। और दूसरी हम बात करें कि मुद्दा अब उठ रहा है कि रिट लगाने का। बहुत से कैंडिडेट ने क्या किया कि जिनका ये हुआ कि जिनके ट्रेड टेस्ट के अंदर कम नंबर है, तो वो मुद्दा बना हुआ है कि उन्होंने रीट लगाई है हाई कोर्ट के अंदर, जयपुर के अंदर। तो देखो, कोर्ट के अंदर जाने का, न्यायालय के अंदर जाने का सभी को संवैधानिक अधिकार है, कोई किसी को नहीं रोक सकता कि आप क्यों जा रहे हैं। अगर किसी को डाउट लगता है कि मेरे साथ में अन्याय हो रहा है, ये हो रहा है, ये नहीं होना चाहिए, तो जा सकता है। वो बाकी फोर्स के ऊपर डिपेंड करता है, यानी कि फोर्स का काम रहता है, वो भी अपना डिफेंस करेगी, फोर्स के भी कुछ अधिकार होते हैं। अब जो कैंडिडेट गए हैं, मैं उनसे ये पूछना चाहता हूँ कि आपने जब 10 जनवरी का एग्ज़ाम हुआ उस समय आपने तब क्यों नहीं बोला कि जो है ट्रेड टेस्ट के नंबर नहीं होने चाहिए। एग्ज़ाम तो 10 जनवरी को भी हुआ था, उससे पहले आपने क्यों नहीं डाला। मैं मेन बात बता देता हूँ कि जैसे वो कैंडिडेट, उनमें ऐसे कुछ भी कैंडिडेट ऐसे भी होंगे जिनके नॉर्मली बहुत ही कम नंबर है, यानी कि रिटर्न एग्ज़ाम के अंदर धांधली तो बिल्कुल भी नहीं चली, वो आपको पता है कि ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ है।
और ट्रेड टेस्ट में उनके बिल्कुल कम नंबर होंगे, क्योंकि कम नंबर तो सभी के एवरेज नंबर हैं, तीस से ऊपर तो बहुत ऐसे दस परसेंट कैंडिडेट मिलेंगे जिनके तीस से ऊपर है या अट्ठाईस के आसपास है, बाकी तो सभी के बीस, इक्कीस, तेईस, चौबीस, अठारह, उन्नीस ऐसे ही हैं। और मैं बता देता हूँ कि जो जनरल कैटेगरी का, you are category का कैंडिडेट है, उसके आपके बीस से कम नंबर कहीं नहीं मिलेंगे, यानी कि बीस की तो उसकी पासिंग मार्किंग है और सोलह नंबर उसके मिलेंगे या तो एस सी, एस टी या फिर O B C, N C L से वो बिलोंग करता है। तो उसके अंदर ये बताया कि एक कैंडिडेट ने मेरे अड़तालीस नंबर WRITTEN EXAM में और मेरे सोलह नंबर जो हों उसके अंदर है, और मैं उसकी गारंटी देता हूँ, चाहे उन्हें वाटर कैरियर ट्रेड के अंदर भरा है उसका सौ परसेंट सिलेक्शन लिस्ट के अंदर ज़रूर होगा। अगर उसके अड़तालीस क्वेश्चन ठीक है तो अड़तालीस नंबर उसके एग्जाम के अंदर हैं तो, और सोलह नंबर जोड़ के उसका ओबीसी के अंदर एससी एसटी, क्योंकि ओबीसी के अंदर ही मिलते हैं, आपको पता है ओबीसी एसटी के अंदर ही मिलते हैं सोलह नंबर, बाकी जनरल में तो बीस होते हैं, तो उसका सौ परसेंट सिलेक्शन होगा। लेकिन किसने बहका रखा है उनको, और मैं उनका ये मुद्दा है कि अब इस भर्ती को ना होने दिया जाए या इसको डिले करवा दिया जाए। तो उनसे मैं सवाल ये है कि दस जनवरी का जब आपका एग्ज़ाम हुआ उस समय आपने मुद्दा क्यों नहीं उठाया कि आपका ट्रेड टेस्ट का जो है नंबर नहीं लिए जाएँ, क्योंकि एग्ज़ाम तो तब भी हो रहा था, लेकिन तब ये बात थी ना, पेपर आपका बहुत ही ज़्यादा मात्रा में आउट हुआ था, यानी कि उनके जो पेपर हो अच्छा बन गया था, और अब की बार उनका पेपर क्या है अच्छा नहीं बना है, तो इसके कारण मुद्दा उठा रहे हैं। बाकी इससे कुछ नहीं होता केस के ऊपर, भाई भर्ती रुक जाएगी ऐसा, ऐसे बहुत ही केस हुए हैं दिल्ली पुलिस में, रेलवे में, जितनी भी आपकी भर्तियाँ होती हैं, चाहे आपके राजस्थान पुलिस में लगा लीजिए, यूपी पुलिस में जितनी भर्तियाँ होती हैं, केस वगैरह ऐसे ही चलते रहते हैं, लेकिन उसके ऊपर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। रिजल्ट जैसा बता रहे हैं कि दस से पहले आपका रिजल्ट आ जाएगा, उसमें सब कुछ फाइनल हो जाएगा। अगर वैसे मैं बता देता हूँ कि कट ऑफ वैसे ही कम चली जाएगी कि जिन्होंने आ, वो केस किया है उनका ही नंबर आ जाएगा, तो फिर केस चीज़ किस चीज़ का होगा। अब ये तो है नहीं कि हर कैंडिडेट का उसके अंदर सिलेक्शन होगा, चाहे आप पचपन पे मेरिट लगा दीजिए चाहे साठ पे मेरिट लगा दीजिए, आप कंपटीशन के अंदर हैं, यानी कि दो घोड़े जब आपको दौड़ रहे होंगे तो उसमें एक ही विनर होगा जिसने मेहनत की होगी। तो इसी प्रकार से है कि कट ऑफ कितनी भी नीचे जाए लेकिन उसके अंदर सभी जितने एग्जाम के अंदर बैठे हैं सभी का सिलेक्शन नहीं हो सकता, ठीक है। बाकी मैं बता देता हूँ कि हर फोर्स का अलग-अलग रूल होता है, यानी कि आप जितनी भी पैरामेडिकल आपकी जो है पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं आपकी, C I S F, C R P F, B S F, आपकी आसाम राइफल जो इसके अंदर आती है, I T B P आती है, एस एस बी आती है, किस प्रकार से है, जैसे सी आर पी एफ के अंदर या किसी भी के अंदर ट्रेड टेस्ट के नंबर नहीं जुड़ते, I T B P starting से ही नंबर जोड़ता है। लेकिन अगर जो हम उसकी बात करें जो उन्होंने नोटिस दिखाया कि दो हज़ार पंद्रह में बंद होगा, तो उससे पहले भी, उससे पहले भी वो नंबर नहीं जोड़ता था, यानी कि सी आर पी एफ उससे पहले भी नंबर ट्रेड टेस्ट के नहीं जोड़ता था वहाँ पे।
उसके लिए मैं बता दूँ कि सीआरपीएफ क्यों नहीं जोड़ता नंबर, क्योंकि ये रूल होता है कि ट्रेड टेस्ट का जब आप नंबर जोड़ते हैं, ट्रेड टेस्ट जब आप लेते हैं, नंबर जोड़ते हैं, तो फिर आप, आप वहाँ पे ट्रेड से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं दे सकते हैं। यानी कि जहाँ पे आपके ट्रेड के नंबर यहाँ आईटीबीपी के अंदर जुड़ रहे हैं तो 50 नंबर का आपका केवल जो है अदर आपका हो रहा है, यानी कि जीके रीजनिंग आपका हो रहा है, बाकी ट्रेड से कुछ नहीं पूछा जा रहा। लेकिन सीआरपीएफ का जब आप एग्ज़ाम दोगे ट्रेडमैन का, उसके अंदर आपके 60% क्वेश्चन यानी कि 100 में से 60 क्वेश्चन आपके ट्रेड से रिलेटेड पूछे जाते हैं। जैसे कि पैरा में पैरामिलिट्री सॉरी पैरामेडिकल स्टाफ के जो अब भी निकले हुए हैं फॉर्म, जिनका एग्जाम होने वाला है, सात सौ सतानवे पोस्ट हैं, उसके अंदर भी आप देख लेना। वैसे उसके अंदर जो है ट्रेड टेस्ट तो वैसे क्वालिफाई है, लेकिन ट्रेड से रिलेटेड क्वेश्चन वहाँ पर पूछे जा रहे हैं। बाकी बीएसएफ में नहीं पूछे जाते ट्रेड से रिलेटेड क्वेश्चन, तो फिर आप वहाँ भी आप वो कीजिए ना कि उसके अंदर क्यों पूछे जा रहे हैं, वो अलग-अलग है हर फोर्स का। जैसे C C R P F, B S F, Assam rifle के अंदर जितनी भी आपकी ट्रेडमैन से पोस्टें निकलती हैं वो सभी सटेज, स्टेट वाइज होती हैं, यानी कि हर राज्य की अलग-अलग ही पोस्ट होती हैं। लेकिन एसएसबी और आपकी आईटीबीपी इनकी ऑल इंडिया बेस के ऊपर मेरिट लगाते हैं, तो आप उनके ऊपर भी कीजिए कि आप ऑल इंडिया बेस के ऊपर मेरिट क्यों लगा रहे हैं, यानी कि हर की स्टेट वाइज वह मेरिट होना चाहिए, अलग-अलग स्टेट की मेरिट बढ़ना चाहिए, जिस प्रकार की सीआरपीएफ के अंदर होता है, बीएसएफ के अंदर होता है, आसाम राइफल की निकलती हैं तो उसके अंदर होता है। तो उन मुद्दों को कोई नहीं उठा सकता। क्यों नहीं उठा सकता कि हर फोर्स के अंदर मान लीजिए कि गृह मंत्रालय के अंदर आता है, उनकी जितने भी आपको ये होते हैं कि गृह मंत्रालय के जो आदेश होते हैं उनको मान्य होते हैं, लेकिन इन फोर्सों को भी अधिकार है भर्ती करने में, या इतने भी तो मुझे भी जानकारी नहीं कहाँ पे है, लेकिन इन फोर्सों को भी अधिकार है अपना बचाव करने का, अपनी भर्तियों को अच्छे से करने का किसी भी ढंग से। यानी कि जो पहले भी ये तो है नहीं कि इसी भर्ती के अंदर हुआ है, ये तो आप पिछले कितने सालों से देख लीजिए आईटीबीपी के अंदर जुड़ते आ रहे हैं ट्रेडमैन के उसके नंबर, और बाकी फोर्सेस के अंदर 2015 से भी पहले नहीं जुड़ता। तब तो आप कहिए कि 2015 से तो पहले सीआरपीएफ के अंदर ट्रेड टेस्ट के नंबर जुड़ते थे, लेकिन 2015 के बाद में जब वो नोटिस आया उसके बाद में उन्होंने ख़त्म कर दिया। वे तो पहले ही नहीं जोड़ रहे थे और ये स्टार्टिंग से ही जोड़ रहे हैं। तो इस बात को ज़्यादा मुद्दा ना बनाएं, किसी को केस करना है, किसी को जो भी करना है वो करते रहने दें, ज़्यादा इन बातों को ना बढ़ाएं। बाकी जो न्यायालय का फैसला होगा वो सभी को मान्य होगा। और मैं बता देता हूँ कि रिज़ल्ट आपका बहुत ही जल्दी आने वाला है। और मैं फिर बता देता हूँ कि जिस भी कैंडिडेट के पास में कोई इन्फॉर्मेशन है रिजल्ट से, क्योंकि हम तो ये तो है नहीं कि हम डीआईजी हैं आईटीबीपी के, वहीं से आपको इन्फॉर्मेशन दे देंगे। आपके जितने भी कैंडिडेट हैं, आपके भाई हैं, वही हमें बताते हैं कि सर ऐसे आने वाला है रिजल्ट, या अब तक आ सकता है, ये सूचनाएँ चल रही हैं।
तो ये ज़रूरी नहीं है कि जो आपकी इन्फॉर्मेशन दे रहा है वो दलाल है या उसका तो सौ परसेंट हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं। आपने देखा होगा कि भर्ती के अंदर जो है फेयर सिलेक्शन हो रहा है। हाँ, ट्रेड टेस्ट के अंदर थोड़ा बहुत होया होगा भाई भतीजावाद, लेकिन इतना भी नहीं है कि जो सोलह बीस जिसके नंबर उसका सिलेक्शन नहीं होगा। जब रिजल्ट आए तब आप देख लेना। और मैं उन सभी से कह रहा हूँ कि जो ये बता रहे हैं ना कि सोलह बीस में आपका, अगर आपके सोलह नंबर हैं ट्रेड टेस्ट के अंदर और पचास में से पचास आप ले आएंगे तो भी आपका सिलेक्शन नहीं होगा। उनकी आंखें मैं बता देता हूँ, जब आपका रिजल्ट आएगा तब उनकी आंखें खुल जाएंगी और बाकी जितने कैंडिडेट है वो भी खोल देंगे। जब आपका रिजल्ट आएगा तब आप देख लेना उसमें कितने कैंडिडेट का सिलेक्शन होता है, कितनी आपकी मेरिट जाती है। जो भी कैंडिडेट के पास में कोई इन्फॉर्मेशन है कि कब तक रिजल्ट आने वाला है, उनके कोई जानकार है, उनका कोई भाई बंधु है, कोई दोस्त लगा हुआ ITBP में, तो वो मेरा मोबाइल नंबर आपको नीचे मिल रहा है व्हाट्सअप के ऊपर, व्हाट्सअप पर मैसेज करें। बाकी कोई भी कैंडिडेट ऐसे मैसेज ना करे कि सर मेरे इतने नंबर है, मेरा सिलेक्शन हो जाएगा क्या या ये हो जाएगा, इस प्रकार के मैसेज ना करें। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत और जय हरियाणा। रिजल्ट आपका मान के चलिए कि चार जून तो हो ही गया है, कल सैटरडे है, कल बहुत ही कम चांस है, वैसे मना नहीं कर सकती कि कल रिजल्ट नहीं आएगा। हाँ, बाकी रहता है कि आपका मंडे या ट्यूसडे को, सोमवार या मंगलवार को रिजल्ट। तो बाकी आपको सभी को पता ही है, कोई भी इन्फॉर्मेशन हो तो नीचे नंबर पर बता देना। जय हिंद, जय भारत और जय हरियाणा दोस्तों।